Hello student, आज हम करेंगे chapter number 9, sequence and series तो sequence as a definition से अगर हम बोलें, तो sequence is a set of numbers t1, t2, t3, dot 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 in order whose terms can be generated by some recursion relation or by its end-th term और tn मतलब कि जो sequence होता है, वो एक pattern follow करता है, उस pattern में होगा और उसके pattern के number को हम उसके end-th term से निकाल सकते हैं यह वाला आपको class 10 में भी मिला था chapter जैसे यहाँ पे 1 है, 2 है, 3 है, 4 है इसको हम बोल सकते हैं कि यह serial ही बढ़ता जा रहा है नेक्स्ट वाला number क्या होगा, 5 होगा, हम इसी ली बता सकते हैं उसी तरह सकर मैंने 2 लिख दिया, 4 लिख दिया, 6 लिख दिया, 7 लिख दिया तो यह भी क्या होगा, एक pattern में होगा यह कितना है, sorry, it's 8 यह सब दो-दो करके बढ़ रहा है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं यह हमने यहाँ पे लिख दिया, 3, 6, 9, 12 तो यहाँ पे यह हमको इसके बाद वाला number कितना होगा, 15 हम बोल सकते हैं तो यह, इसे हम sequence बोलते हैं sequence, यह तो हम इसके एन अफटा मालने जी कि मैंने यहाँ पे लिख दिया, an से भी लिखते हैं इसको, कितना लिख दिया, thrice n लिख दिया अब अगर आप यहाँ पे n का वेलू, 1 डालोगे तो आप कोई कितना मिलेगा, a1 अगर लिखेंगे तो इसका वेलू आपको कितना मिलेगा, 3 मिलेगा अब a2 लिखोगे तो आपका वेलू कितना होगा, 2 इंटू 3 आपका हो जाएगा, 6, अब आप यहाँ पे 3 डालोगे तो 3 इंटू 3 कितना हो जाएगा, 9, तो इस तरह से इसके पैटर्न से हम इसके वेलू को निकाल सकते हैं, that is, एन अप से निकाल सकते हैं, तो इसे हम क्या को serially add करके चलते हैं, तो यह series बन जाता है, the expression obtained by adding the terms of the sequence in the order same as that of the sequence itself is called the series, तो यहाँ पे क्या हो गया, जैसे यह वाला है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, 2 प्लस, 4 प्लस, 6 प्लस, 8 इस तरह से अगर हम लिखते चले, तो यह क्या बन जाएगा, series बन जाएगा, तो एक series finite भी हो सकता है, infinite भी हो सकता है, अगर यह चलता जाए, तो infinite होगा, अगर यह कहीं पर जाके रुखता है, तो क्या होगा, finite होगा, basically series हमको infinite ही मिलते हैं, हम उसे net term तक ही उसका value निकाल सकते हैं, तो exercise जो आपका यहाँ पे दिया गया है, chapter 9.1, यह आपने class 10 में भी किया हुआ है, यहाँ पे क्या दिया गया है, 9.1 में, write the first 5 terms of each of the sequence in the exercise 1, 2, 6, whose net terms are, यहाँ पे net terms बोलके दे दिया है, जैसे question number 1 में अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पे दिया गया है, exercise 9.1 में, यहाँ पे है आपका, an is equal to n into n plus 2, तो आप यहाँ से इसका first 5 terms आपको निकाल ला है, तो आप क्या करोगे, आप n का value 1 डालोगे, तो n का value यहाँ पे आप 1 बिठा दो, 1 plus 2 यह आपका कितना बन जाएगा, 1 into 3 is equal to 3 बन जाएगा, उसी तरह से आप यहाँ पे, अगर a2 निकालते हो, तो इसका value क्या निकलेगा, a2 is equal to 2 into 2 plus 2 हो जाएगा, जहाँ-जहाँ n है, वहाँ पे 2 डाल रहे है, तो यह 2 into 4 हो जाएगा, 8, तो इस तरह से इसका value निकल के आजाएगा, a3 आप निकालोगे, तो कितना होगा, आप n के जगा पे 3 बिठाओगे, 3 plus 2 तो यह आपका बन जाएगा, कितना, 3 into 5 और यह बन जाएगा, आपका 15, तो उसी तरह से निकालना है, a4 भी आपका निकालोगे, तो यह 4 में आपका 4 बिठाना है, n के जगा पे, 4 plus 2 यह बन जाएगा, 4 into 6, जट इस आपका यह बन जाएगा, 24, तो इस तरह से हम लिखते जाएगे, a5 निकालेंगे, तो यह कितना ह 5 plus 2 और this is equal to कितना हो जाएगा, आपका 5 into 7, that is 35, तो इस तरह से आप इसके answer को निकाल सकते हो, तो similarly यहाँ पे आपको सब सारे sum करने है, यह आप class 10 में कर चुके, इसलिए मैं आपको यह आपके उपर छोड़ रहा हूँ, आप लोग इसे कर लोगे, ठीक है, तो इसको आप करना है, 9.1 का, exercise 9.1 एकदम easy है, इसमें कुछ है नहीं, simply यह वनमा के questions के लिए जाना दिया जाता है, अब यहाँ पे question number 11 पे अगर मैं आता हूं directly, इसी तरह से बाकी सब में दिया गया है, write the first 5 terms of each of the sequence in exercise 11 to 13 and obtain the corresponding series, तो इसमें से हम इसके corresponding series को निकालना चाहते हैं, आप यह यहाँ पे इसी तरह से बिठाओगे और आप इसको करोगे, ठीक है, next जो यहाँ से हमारा question बनता है, वो है arithmetic progression, अब arithmetic progression क्या है, अगर हम उसके उपर आए, तो वो हम देखते हैं यहाँ पे, what is arithmetic progression, arithmetic progression दरसल क्या होता है, कि यह यहाँ पे कुछ sequence हम देखते हैं, जैसे हमने लि लिख दिया, तो यह वाला number और यह वाला number जो है, इस number से इस number का अगर हम difference लेंगे, इस number से इस number का difference लेंगे, तो यह हमेशा हमें equal मिलेगा, थोड़ा ज्यादा क्लियर करने के लिए, जैसे मैंने यहाँ पे 1 लिख दिया, फिर मैंने 2 लिख दिया, यहाँ पे 3 लिख दिया यह dot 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 मैं ऐसे लिखता हूँ मैं यहाँ पे 4, 5 भी ले लेता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे जब आप 2 minus 1 करोगे तो इसका value 1 आएगा इसी तरह से आप 3 minus 2 करोगे तो इसका value कितना आएगा 1 आएगा 4 minus 3 करोगे तो इसका value 1 आएगा तो देखें यह सब 1, 1, 1 करके increase होके जा रहा है तो इसका मतलब यह होता है कि जब हम कोई term माल लीजे कि मैंने an plus 1 लिखा और इसे मैं लिख रहा हूँ an plus d अगर इस format में मैं लिख रहा हूँ मतलब क्या हो रहा है जो n plus 1 ए term मतलब next term हमें पिछले वाले टर्म में एक common difference एट करने से अगर हम मिलता है जैसे पहले मेरा क्या है इसके साथ अगर मैं 1 एट करता हूँ तो 1 plus 1 मुझे 2 हमीलेगा अब इस 2 के साथ में अगर मैं 1 एट करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा 3 मिलेगा और 3 के साथ फिर मैं 1 add करता हूँ तो मुझे 4 मिलेगा तो अगर इस pattern में हमें कुछ numbers मिलते हैं तो इसे हम क्या बोलते हैं arithmetic progression बोलते हैं और arithmetic progression में अगर हम general term के हिसाब से लिखें generally तो arithmetic progression में क्या होता है general AP अगर हम बोले तो देखिए general AP में हम बोलेंगे कि हमारा जो first term है वो है A तो second term क्या पढ़ेगा A plus D क्योंकि हमने उसमे D add कर दिया common difference उसके बाद हम इसमें next वाले में बोलेंगे A plus twice D फिर उसके बाद वाले में बोलेंगे A plus thrice D और इस तरह से इसको हम बढ़ता जाएगा यह हमारा तो आपको यहाँ पर देखने को क्या बिलेगा देखिए यह four term है लेकिन यहाँ पर है A plus 3D तो मैं चाहूं तो इसे A plus 4 minus 1 into Db लिख सकता हूँ फिर इसको मैं चाहूं तो A plus 3 minus 1 into Db लिख सकता हूँ और इसको मैं चाहूं तो A plus 1 minus 1 इंटो db लिख सकता हूँ और इसे मैं a प्लस इसे मैं 2-1 लिख सकता हूँ इसे मैं 1-1 इंटो db लिख सकता हूँ तो यह जो मैंने लिखा यहाँ पे तो देखिए 4th term था 4-1, 3rd term था था 3-1 और 2nd term था तो इसमें 2-1 और 1st term था तो इसमें 1-1 तो अगर मैंने N-A term लिखना चाहा तो N-A term के लिए मुझे क्या लिखना होगा A plus N minus 1 into D तो इसे हम बोलते है N-A term of the General AP इसे हम denote भी करते है TN से denote करते है और लिखते है A plus N minus 1 into D आपने इसे class 10 में किया था और इसे वापस आपको यहाँ पे दिया गया है 9.2 exercise पूरा complete AP के उपर है तो यह हमारा AN बनके आया TN का value आया और इसे हम last AN भी लिखते थे इसकूल में आपको यह AN बोलके दिया गया था N minus 1 और मैंने यहाँ पे इसे TN बोला है General term के लिए इसे हम sometimes L से भी denote करते है that is last term L is equal to A plus N minus 1 into D और यहाँ पे L क्या है where L is equal to है हमारा last term है इसको लिखेंगे last term उसके बाद यहाँ पे A हमारा जो है वो है हमारा first term इसे हम first term लिखते है first term उसके बाद यहाँ पे N जो है वो है हमारा number of terms number of terms और यहाँ पे D जो है यह हमारा common difference ठीक है तो मैं यहाँ ज़्यादा details में आपको और कुछ नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि आपने यह school में मिला है आपको यह same chapter है just मैं आपको reminder दे रहा हूँ कि just recap करवा के दे रहा हूँ तो यहाँ पे यह था हमारा last time का formula उसके बाद हमें sum of ap मिला था उसका formula था sn is equal to n by 2 और यह था twice a plus n minus 1 into d इस formula से हमने पूरा का पूरा sum किया था अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यह formula हम use करेंगे जिससे हमारा problem solve होगा हम चाहें तो इस formula में थोड़ा सा modification करके अगर लिखें तो हम इसे a plus a plus n minus 1 into d भी लिख सकते हैं और जब इसे हम ऐसे लिखेंगे तो देखें यह वाला portion अभी हमने देखा था इसका value क्या था? l था तो यह हमारा क्या बन जाएगा? n by 2 यह बन जाएगा a plus l तो यह हमारा एक नया formula बन रहा है sum of n terms अगर हमें last term और first term पता हो और number of terms पता हो तो हम sum of the series निकाल सकते हैं ठीक है? इसके अलावा आपको यहाँ पर arithmetic mean बोलके मिला था arithmetic mean arithmetic mean जिसे हम बोलते है em अब em अगर हमको निकालना है तो हम बोलेंगे कि माल लीजिए कि दो number है a और b दो number है और a जो है वो उसका arithmetic mean है इसका मतलब क्या होगा है? कि यह तीनों number arithmetic progression में होंगे ap में होंगे ap में होंगे मतलब यह कैसे है? हमें क्या पता है? कि अगर मैं इसको बोलता हूँ a, a और b तो a हमारा क्या है? इसका mean है इन दोनों के बीच में तो arithmetic progression क्या था? कि इसका common difference same होता है अगर मैं a से a को minus करूँ और b से a को minus करूँ तो ये दोनों क्या होगा? equal होगा और जब ये equal होगा तो हम क्या करेंगे? a को इधर लाएंगे तो ये twice a बन जाएगा और ये हमारा a plus b बन जाएगा तो this implies यहां से हम क्या लिख सकते? a is equal to a plus b divided by 2 तो हम बोलते हैं arithmetic mean जो होगा उसका formula बन जाएगा a plus b divided by 2 तो ये हमारा बन गिया arithmetic mean का formula तो exercise 9.2 में basically हम इन तीन formulas के उपर focus करेंगे number one हमारा जो होगा tn that is na term वाला formula दूसरा हो गया हमारा last term वाला formula जो की एक ही है तो दूसरा हमारा sum of the n terms का formula sn is equal to n by 2 twice a plus n minus 1 into d ये वाला एक हो गया और तीसरा हो ये हो गया हमारा sn is equal to n by 2 a plus n l first term plus last term और एक हमारा arithmetic mean अगर हमको निकालना है तो दोनों number को हम add करके divided by 2 करतेंगे तो इससे हमारा arithmetic mean of two numbers निकल जाएगा तो ये तीन, चार, एक, दो, तीन और ये चार formula basically हम यहाँ पे इस exercise में use करेंगे और इससे related sum आप लोग पहले भी कर चुके हैं, तो देखते हम exercise के सब, तो exercise में पहला question जो दिया गया है, वो आपका दिया गया है, क्या है, देखिए 9.2, exercise, exercise 9.2 question number 1 में बुला गया है find the sum of, देखिए question में क्या दिया गया है find the sum of odd integers from 1 to 2001 हमें odd integers का sum निकालना है कहां से, 1 से लेके 1 to 2001 तक odd integers, अब देखिए, यहां से sum of odd integers बोलेंगे तो हम क्या बोलेंगे, 1 बोलेंगे plus 3 बोलेंगे, plus 5 बोलेंगे, plus ऐसे करके dot dot करते हुए, last में हमारा यह 2001 आएगा, हमें इसका sum निकालना है तो यहां पे देखिए, देखिए, हमें क्या पता चल रहा है कि यहां पे हमारा first term, here a जो है, वो हमारा कितना बन रहा है, 1 बन रहा है last term, जो है, l, वो हमारा बन रहा है 2001, और यहां common difference जो है, वो हमारा बन रहा है, 2, तो देखिए, d पता है हमें L पता है लेकिन number of times यहाँ पे हम count करके निकाल नहीं पा रहे हैं तो हम क्या करेंगे L वाला formula लगाएंगे L is equal to A plus N minus 1 into D यह हमारा formula था तो L का value है 2001 हमने बिठा दिया A का value हमारा 1 है इसको हमने बिठा दिया N का value हमें पता नहीं है N minus 1 रहने दिजिए D का value कितना है 2 तो अब हम क्या करेंगे यह 1 अगर minus होगा तो यह हमारा कितना बन जाएगा 2000 यह होगा 2 times of N minus 1 तो यहाँ से यह हमारा क्या बन जाएगा N minus 1 is equal to 1000 अब यहाँ से अगर मैं N का value तो निकालो तो N is equal to कितना होगा यह 1 इदर आएगा तो आपका बन जाएगा 1001 तो अब हमें N का value मिल चुका है तो हमें क्या निकालना है sum of the N terms that is S से निकालना है इनका जो की इस series का sum है that is क्या हो जाएगा यह N by 2 और first term plus last term यह हमारा formula था तो N का value हमने क्या निकाला 1001 divided by 2 और E का value कितना है 1 plus last term जो है वो हमारा 2001 तो 2001 अब इसको क्या करेंगे 1001 divided by 2 इसको add कर लेंगे तो यह 2002 बन जाएगा अगर हम इसको 2 से divide करेंगे तो यह हमारा बन जाएगा 1001 into 1001 तो इसको multiply करेंगे तो इसका answer हो जाएगा 1002001 ठीक है अब हम देखते है question number 2 question number 2 में क्या दिया गया है यहाँ पे दिया गया है find the sum of all natural numbers lying between 100 and 1000 which are multiple of 5 अब देखिए between बूला है इसका मतलब क्या होगा 100 के बाद से लेके 1000 के अंदर जो numbers 5 के multiple है multiple of multiple of 5 है उन्हें हमें लेना है तो 100 के बाद next number जो multiple of 5 आता है वो कितना आएगा 105 आएगा उसके बाद next number जो आएगा वो कितना होगा आपका 110 होगा इस तरह से 1000 से पहले वाला number जो कि 95 का multiple है वो कितना होगा 995 होगा तो first time आपका कितना बन रहा है a last time आपका कितना बन रहा है l आपको same process use करना है तो आप यहाँ पे क्या करोगे यहाँ पे आपको common difference d जो है वो कितना दीख रहा है 5 दीख रहा है तो इसका solution होगा जब हम करेंगे तो solution में हम क्या लिखेंगे here इसको हम लिख लेंगे कि यह numbers कितने हैं यह वाले बन के आएगे 110 उसके बाद dot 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 यह 995 तक जाएगा अब हम यहाँ पे l का formula लिखते है वो क्या था a plus n minus 1 into d अब हम यहाँ पे बिठा देंगे l का value है 995 e का value है आपका 105 यह आपका n minus 1 into d d का value है 5 अब आप इससे इसको minus करोगे तो 995 से आपका 105 अगर minus होगा तो यह आपका 5 से 5 चला जाएगा 0 हो जाएगा यह 9 होगा यह क्या होगा 890 is equal to n minus 1 into 5 अब आप इसको अगर 5 से डिवाइड करते हो n minus 1 is equal to यह आपका कितना है 890 divided by 5 अगर कर देते हो तो यह आपका कितना बन जाएगा यह बन जाएगा आपका 178 तो यहाँ पे n का फिलू बन जाएगा कितना अगर 1 को इदर ले ले लेते हो तो 179 बन जाएगा तो यहाँ से आपको n का फिलू तो मिल गया अब हमें sum निकालने है तो sum निकालने का फॉर्मूला क्या था sn is equal to हमारा था n by 2 first term plus last term a plus l तो अब n हमारा कितना है 179 divided by 2 first term हमारा कितना है 105 last term हमारा कितना है 995 आप इसे add कर लो 179 divided by 2 उसके बाद यहाँ पे आप इसको add करोगे तो इसका value कितना होगा यह 0 हो जाएगा 1 carry 9 यह 0 हो जाएगा 1 और यह आपका हो गया 1100 तो आप इसको जब divide करोगे तो यह आपका कितना होगा 179 into 550 अब 550 को आप अगर 179 से multiply करते हो तो इसका answer कितना आएगा इसका answer आजाएगा आपका 9 8 4 5 0 तो इस तरह से हम number 2 के answer को निकाल सकते हैं next आप हम देखते हैं question number 3 में क्या दिया गया है question number 3 जो है आपका वो है in an AP the first term is 2 and the sum of the first five term is one fourth of the next five term show that the 20th term is minus 112 तो देखें यहाँ पर क्या बोला गया है एक AP है जिसका first term है 2 और sum of the first five term जो है वो क्या है one fourth of the next five term मतलब सामने के past term के sum next के past term के one fourth अगर है तो हमें दिखाना है कि इसका 20 number term जो होगा वो कितना होगा minus 1112 हो जाएगा तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे देखें तो इस question में यहाँ पे जो दिया गया है information उसमें क्या है first term तो question number three here e का value जो है वो कितना दे दिया गया है first term is 2 दे दिया गया है इसके अलावा हमें और क्या दिया गया है बोला गया है according to question common difference के बारे में नहीं बताया गया तो हम पकड लेंगे कि common difference जो है वो आपका d है common difference जो है वो कितना है d हमने पकड लिया according to question t1 plus t2 plus t3 plus t4 plus t5 sum of the first five term is one fourth of the next five terms तो next five terms आपका क्या होगा t6 होगा, t7 होगा t8 होगा t9 होगा और ये t10 होगा ठीक है अब देखिए first time का मतलब कितना होता है a होता है इसे आप लिखो के कैसे ये a होता है second time आपका कैसे निकलता है a plus d निकलता है third time आपका क्या निकलता है a plus 2d निकलता है उसके बाद fourth time आपका कितना निकलेगा a plus 3d निकलेगा एक कम कम होता है next आपका ये कितना होगा a plus 4d हो जाएगा तो देखिए हमने first 5 terms को लिख लिया इसका सब्सका इसका is equal to कितना है 1 fourth of अब इधर हमको लिखना है a plus 5d हो जाएगा आपका ये t6 का वे लू उसके बाद plus ये आपका हो जाएगा a plus 6d हो जाएगा d7 का इसका हो जाएगा a plus 7d उसी तरह से next 8 का हो गया ये a plus 9 का हो जाएगा 8d और इसके बाद इसका हो जाएगा a plus 9d तो हमने क्या किया ये second first second 5 terms को हमने लिख लिया अब इसको हम सम करते हैं तो यहाँ आपको क्या दिखेगा देखिए 1,2,3,4,5 ये तो ये 5a हो गया 1d, 2d, 3d ये 6, 6d और ये 10d, 4 मिलके total 10d हो जाएगा तिक उसी तरह से इधर 1,4 इधर आपका ये 5a हो जाएगा 5a जाएगा 5 plus 6, 11 11 plus 7 आपका बन जाएगा कितना? 18 18 plus 8 बन जाएगा 26 और 26 plus 9 आपका बन जाएगा 35 तो ये हो जाएगा plus 35d ठीक है? अब इस 4 से आप इसको multiply कर दो तो ये आपका कितना बन जाएगा? ये हो जाएगा आपका 20a plus 40d is equal to 5a plus 35d अब इसे हम तोड़ा simplify कर लेते हैं अब इससे अगर हम क्या करेंगे? ये minus करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा 15a और इसे इधर लाएगे तो ये minus 5d बन जाएगा तो यहाँ से अगर हम cancel करते हैं तो यहाँ से आपको d का value कितना मिलेगा? d is equal to minus 15a by 5 मिलेगा और ये कितना बन जाएगा? minus 3a बन जाएगा और a का value हमें कितना दिया गया है? 2 दिया गया है तो minus 3 into 2 ये बन जाएगा आपका minus 6 तो d का value हमें मिल गया a का value हमें मिल गया तो अब हमें क्या निकालना है? d minus 1 एक कम लिखते हैं क्योंकि हमारा formula किया था n minus 1 और यह d तो यह कितना होगा a plus 19 d अब देखिए a का value कितना है 2 उसके बाद यह होगी आपका 19 और d का value कितना है minus 6 तो यह हमारा कितना होगा 2 minus यह हमारा हो जाएगा 1 1 4 अब इस तरह से आपको यहाँ exercise 9.2 के sum को करना है तो आज आप 9.1 के sum को complete करोगे और 9.2 के बाकी sum को आप कोसिस करोगे आप जितना तक कर सकते हो आपको करना है rest next जो भी बचता है वो सब मैं आपको next video में दूँगा ठीक है thank you